Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Last video हमने जयपुर जिले से संबंधित पर्यटन स्थल किए थे। आज हम करेंगे जैसलमेर जिला। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। किले और हवेलियों का शहर किसे कहा जाता है? किले और हवेलियों का शहर किसे कहा जाता है? जैसलमेर जिले को किले और हवेलियों का शहर कहा जाता है। नेक्स्ट है 191, जैसलमेर किला किस पर्वत पर स्थित है? जैसलमेर किला किस पर्वत पर स्थित है? यह त्रिकूट पर्वत पर स्थित है। यह त्रिकुटा पर्वत पर स्थित है। नेक्स्ट है, जैसलमेर का किला अन्य किन नाम से जाना जाता है? जैसलमेर का किला अन्य किन नाम से जाना जाता है? इसे सोनार किला या गोल्डन फोर्ट के नाम से जाना जाता है। तो जैसलमेर का किला जो है उसे सोनार किला और गोल्डन फोर्ट इसके नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 193, जैसलमेर का किला किस प्रकार के पत्थर से निर्मित होने के कारण सूर्य की रोशनी पड़ने पर यह सोने की तरह चमकता है? तो किस पत्थर के निर्मित होने से यह होता है? पीला बलुआ पत्थर। इस वजह से जब सूर्य की रोशनी इस पर पड़ती है तो यह सोने की तरह चमकता है। नेक्स्ट है, जैसलमेर में स्थित डेजर्ट नेशनल पार्क कौन से लुप्त प्राय हो चुके दुनिया की सबसे लंबी उड़ान भरने वाले पक्षी का स्थान भी है? जैसलमेर में स्थित स्थित जो डेजर्ट नेशनल पार्क है वह कौन से पक्षी का स्थान है जो लुप्त हो चुके हैं दुनिया में? तो यह है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। पटवों की हवेली किसने और कब बनवाई गई? तो पटवों की हवेली कहाँ है? जैसलमेर में है। इसका निर्माण गुमान चंद patwar ने करवाया अपने पाँच बेटों के लिए। और कब करवाया? 1805 ईस्वी में। तो पटवों की हवेली जो जैसलमेर में है, गुमान चंद patwar ने अपने पाँच बेटों के लिए 1805 ईस्वी में बनवाई। पटवों की हवेली बनने में कितना समय लगा था? पटवों की हवेली बनने में कितना समय लगा था? तो इसे बनने में पूरे 50 साल लगे थे। पटवों की हवेली को बनने में 50 वर्ष लगे थे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 197, तन्नोट माता का मंदिर किसने बनवाया? तन्नोट माता का मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया? यह भाटी राजपूत नरेश तनुराव यानी तन्नू जी द्वारा ही बनवाया गया।
बीएसएफ के जवानों के लिए पूजनीय तन्नोट माता किसका पुनर्जन्म माना जाता है? बीएसएफ के जवानों के लिए पूजनीय तन्नोट माता जो है, वह किसका पुनर्जन्म माना जाता है? यह देवी हिंगलाज का पुनर्जन्म माना जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 199 रामदेवरा मंदिर किस संत का स्थान माना जाता है? रामदेवरा मंदिर जो है वह किस संत का स्थान माना जाता है? तो हम सभी को पता है कि बाबा रामदेव का यह स्थान माना जाता है, जो कहाँ पर है? रुणीचा जैसलमेर में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 200 घोड़े पर विराजित राजा के समान यह राजस्थान की किस लोक देवता की छवि है? तो ऐसे कौन से लोक देवता हैं जो घोड़े पर विराजित राजा के समान जिनकी छवि है? तो वह है बाबा रामदेव। नेक्स्ट देखिए, हिंदू मुस्लिम की एकता प्रतीक माना जाने वाला रामदेवरा मंदिर कहाँ पर स्थित है? यह मंदिर जो है वह पोकरण से 12 किलोमीटर दूर जैसलमेर और जोधपुर मार्ग पर स्थित है। जोधपुर जैसलमेर मार्ग पर स्थित है। हिंदू मुस्लिम की जो एकता का प्रतीक माना जाता है रामदेवरा मंदिर, वह कहाँ स्थित है? पोकरण से 12 किलोमीटर दूर जोधपुर जैसलमेर मार्ग पर स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 202 प्रसिद्ध संत बाबा रामदेव लोक देवता का अंतिम विश्राम स्थल किसे माना जाता है? प्रसिद्ध संत बाबा रामदेव का जो अंतिम विश्राम स्थल है वो किसे माना जाता है? वह रामदेवरा मंदिर नाम से प्रसिद्ध स्थान है। यह प्रसिद्ध संत बाबा रामदेव का जो अंतिम विश्राम स्थल है वह किसे माना जाता है? रामदेवरा मंदिर को। नेक्स्ट देखिए 203 क्वेश्चन, रामदेवरा मेले का आयोजन कब किया जाता है? रामदेवरा मेले का आयोजन कब किया जाता है? यह अगस्त और सितंबर में आयोजित किया जाता है। यह अगस्त और सितंबर में आयोजित किया जाता है रामदेवरा मेला। अगला देखिए, जैसलमेर में स्थित बड़ा बाग किस अन्य नाम से जाना जाता है? जैसलमेर में स्थित बड़ा बाग किस अन्य नाम से जाना जाता है? यह बर बाग के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 205, बड़बाग में किस शासक ने बाँध का निर्माण करवाया था? बड़बाग में किस शासक ने बाँध का निर्माण करवाया था? तो महाराजा जयसिंह द्वितीय ने बड़बाग में बाँध का निर्माण करवाया था। और थोड़ा सा इसको जानिए कि मृत्युपरांत पुत्र लूणकरणसर द्वारा बड़बाग में ही इनकी छतरी का निर्माण भी करवाया गया। तो ये आज आपका अंतिम प्रश्न था जैसलमेर जिले से संबंधित। नेक्स्ट जिला हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.